नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो I am sure आपने सुना होगा कि government के द्वारा तीनों के तीनों जो कृषि कानून हैं उनको रिपील करने का फैसला ले लिया गया है और ये फैसला पिछले शुक्रवार के दिन लिया गया था। लेकिन जो farmers का प्रोटेस्ट है वो अभी भी यहाँ पर कंटिन्यू हो रहा है। आपके सामने मैं दो तीन न्यूज कटिंग्स पेश करने वाला हूं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। 22 नवंबर की ये खबर है, thousands gather for farmers rally in Lucknow to keep the pressure on PM Modi. और उसके बाद ये वाली खबर आपके सामने है, राकेश टिकैत की आप ये स्टेटमेंट देख सकते हैं, we care more for a policy on MSP than PM's apology. यानी कि यहां पर स्टेटमेंट बिल्कुल साफ है कि यहां पर जो किसानों की डिमांड है वो अभी ये है कि उनको एक लीगली गारंटेड msp चाहिए। अभी तक आपको मैं बता दूं, msp की जो पॉलिसी इंडियन india की कई सारी सरकारें फॉलो करती आई हैं, वो अभी तक कानूनन रूप से गारंटी कोई भी कानून नहीं देता है। ये बेसिकली एक पॉलिटिकल मूव है जो कि काफी लंबे टाइम से चलता आ रहा है, लेकिन it is not legally guaranteed. और अब किसानों की अगली डिमांड ये है कि यहां पर जो आपका msp है वो लीगली गारंटी किया जाना चाहिए। बात करेंगे इस चीज के बेसिकली प्रोज एंड कॉन्स क्या है, किसानों की एग्जैक्ट डिमांड क्या है, उन सभी चीजों की डिस्कशन मैं आपके साथ करने वाला हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा Unacademy ऐप पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं using this particular handle of Anirudh fifteen A. Right guys, सबसे पहले आप यहां पे देख सकते हैं, despite the announcement by prime minister narendra modi committing to repeal the three farm laws, farmers ने यहां पर बोल दिया है कि उनका जो प्रदर्शन है, उनका जो प्रोटेस्ट है, ये यहाँ पे कंटिन्यू होने वाला है। And they have written to PM Modi with their six remaining demands, including most importantly a legal mandate for the minimum support prices, that is the MSP. जो संयुक्त किसान मोर्चा है, इन्होंने ओपन लेटर लिखा है पीएम मोदी को और लेटर में ये लिखा है, MSP based on the comprehensive cost of production should be made a legal entitlement for all the farmers, for all the agriculture produce, so that every farmer of the country can be guaranteed at least the MSP announced by the government for their entire crop. ये वाली अगली डिमांड अब किसानों के सामने आई है। गारंटेड msp का मतलब क्या है, इसको समझ लीजिए। बेसिकली अभी तक मैंने आपको बताया कि अभी तक जो government है वो msp हर साल अनाउंस करती आई है और हर आने वाली सरकार msp को अनाउंस करती है, लेकिन सरकार जो है ये कानूनन रूप से ये करने के लिए बाध्य नहीं है। The compulsion to procure on MSP is basically political and it is not legal. यानी कि वो लीगली ये नहीं करती है, वो बेसिकली पॉलिटिकली करती है, सो that उसका कहीं ना कहीं एक वोट बैंक का रोल रहता है जो कि msp के द्वारा यहाँ पे पूरा किया जाता है। ठीक है, अब मान लीजिए कल को कोई ऐसा कानून हो कि जहां पर सरकार बाध्य बन जाए कि आपको msp अनाउंस करना ही है, उस केस में government अगर कल को प्रोक्योरमेंट नहीं करती है तो government के ऊपर काफी बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है।
इसीलिए अभी तक किसी भी सरकार ने इसको लीगल मैंडेट देने की कोशिश नहीं करी है। लीगल मैंडेट अगर यहाँ पे दे दिया जाता है उस केस में सरकार के ऊपर काफी बड़ा दबाव बन जाएगा that they have to purchase all the produce that any farmer wants to sell at the declared MSP। यानी कि मान लीजिए आपने msp अनाउंस कर दिया है, आपको सारा का सारा वहां पर जो प्रोड्यूस है उसको परचेज करना पड़ेगा। सरकार कल को ये बहाना नहीं मार सकती कि हमारे पास यहाँ पे जगह नहीं है स्टोर करने के लिए, हमारे पास गोदाम नहीं है, ये सब चीजें सरकार यहाँ पे नहीं बोल पाएगी। It would also have to procure from all the states and all the crops for which the MSPs are announced. तो काफी बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी सरकार के लिए इन केस यहाँ पे msp को लीगल मैंडेट दिया जाता है। इसके साथ जुड़ी हुई काफी सारी दिक्कतें हैं। मैं आपके सामने एक उदाहरण पेश करूंगा जो कि यूएसए का उदाहरण है। जब जिमी कार्टर government की, यहाँ जिमी कार्टर की government चल रही थी 1977 से लेकर 1981 के बीच में, इनका आप थोड़ा ध्यान से सुनिएगा क्या यहाँ पर देखने को मिला था। उस टाइम पर यूएसए के जो डेयरी farmers थे इनकी इकोनॉमिक कंडीशन को थोड़ा सा बेहतर करने के लिए कार्टर की government ने अनाउंस कर दिया कि हर छह महीने बाद जो मिल्क का दाम है वो ऑटोमेटिकली छह परसेंट से बढ़ता रहेगा, छह सेंट से बढ़ता रहेगा। लेकिन अब आप खुद सोचिए कि जब आपको इतने ज्यादा दाम सरकार को बढ़ाने हैं, उस केस में कार्टर एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, अमेरिका की सरकार के ऊपर काफी बड़ी प्रॉब्लम आ गई कि हमें किसी ना किसी तरीके से जो डिमांड फॉर मिल्क है उसको भी यहां पर बढ़ाना पड़ेगा। बेसिकली इन्होंने क्या कहा कि आप जितना मिल्क बनाना चाहते हैं बनाइए, जितना आप चीज बनाना चाहते हैं बनाइए, सारा का सारा जो है वो government यहाँ पे आपसे खरीद लेगी। एक तरीके से क्या हुआ कि आपको एक गारंटेड msp दिया जा रहा है, जितना भी आप बनाएंगे उसका आपको गारंटेड दाम भी दिया जा रहा है। एक बार तो अनाउंसमेंट कर दी, लेकिन जब कुछ साल कुछ महीने निकले तो government को यहाँ पे रियलाइज हुआ कि यहाँ पर उनके पास जगह ही नहीं है जिस इस इतने सारे सामान को स्टोर करने के लिए। ऑब्वियसली जो यहाँ पर farmers थे वो काफी खुश थे, they were happy with the higher milk prices, और वो इसी पर्टिकुलर चीज के चलते अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाते रहे in excess of the real demand. लेकिन एक तरफ तो डिमांड को आपने नहीं बढ़ाया जो कि पब्लिक के ऊपर डिपेंड करती है, दूसरी चीज जो भी यहाँ पर दूध बनाया जा रहा था it went into making cheese, और सारा का सारा चीज जो है ये government को ही यहाँ पर खरीदना पड़ रहा था। government को बाद में रियलाइज हुआ कि इनके पास स्पेस की कमी है, इनको काफी सारे स्टोर्स यहाँ पे रेंट आउट करने पड़े थे in order to store the cheese. 1981 तक कार्टर का जो डेयरी सपोर्ट प्रोग्राम था ये हर साल दो बिलियन डॉलर से भी ज्यादा का खर्चा पड़ रहा था उनकी सरकार को, जो कि उनसे सहा नहीं जा रहा था। इसके अगली आने वाली सरकार प्रेसिडेंट रोनाल्ड रीगन की सरकार थी, इन्होंने आते ही इस पर्टिकुलर ऑटोमेटिक प्राइस इंक्रीज को खत्म किया। जो भी चीज सरकार के द्वारा इकट्ठा किया गया था इन्होंने इसको फ्री में दे दिया, और जो डेयरी farmers थे इनको इन्होंने पे कर दिया to cut down on the production of milk. यानी कि सरकार को यहाँ पे काफी नुकसान झेलना पड़ा। जो कृषि farmers थे उनको यहाँ पे पैसा वापस करना पड़ा कि भाई आप अपनी प्रोडक्शन कम कर दो। जो चीज उन्होंने इकट्ठा किया था उसको भी इन्होंने फ्री में बांटना पड़ा टू द पब्लिक। तो ये काफी सारी प्रॉब्लम्स आई।
ये आपके सामने सीधा सीधा उदाहरण है कि government जो है वो गारंटेड msp अगर देती है तो उस केस में क्या दिक्कतें सामने आ सकती हैं। india के केस में ये दिक्कत और भी बढ़ सकती है क्योंकि india के केस में जितने लोग एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व हैं ये बहुत ज्यादा है and they are far more economically distressed than any western country. और अगर आप एक लीगली मैंडेटेड msp दे देंगे तो ना तो ये फिजिबल है ना सस्टेनेबल है इन द लॉन्गर रन, क्योंकि इतना भारी जो बर्डन है ये हमारी सरकार नहीं झेल पाएगी। अब इसका मतलब ये तो नहीं कि आप लोग msp बिल्कुल बंद ही कर दें क्योंकि इसके साथ दिक्कतें हैं, जी नहीं, ऐसा नहीं है। इसके केस में आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे वे फॉरवर्ड देना होगा। तो पॉसिबल वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है? सबसे पहली बात तो इसमें यह आती है कि farmers की अवेयरनेस को बढ़ाना चाहिए। farmers की अवेयरनेस को इस तरीके से बढ़ाना चाहिए कि farmers जो है वो पार्टिसिपेट कर सके मार्केट के अंदर। लेकिन most of the Indian farmers ऐसे हैं जिनकी स्मॉल और मार्जिनल लैंड होल्डिंग्स हैं, जिसकी वजह से वो यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं। They are poor and they are indebted, कर्जे के अंदर डूबे होते हैं। And a large section among those they work in the field who are majorly landless labourers, तो वो डायरेक्टली मार्केट में जाके पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं, इसीलिए वो msp के ऊपर रिलाई करते हैं। फिर और क्या हो सकता है? दूसरा यहाँ पे चीज बन सकती है कि सरकार के द्वारा एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर निवेश को बढ़ाना चाहिए। निवेश को बढ़ाने का मतलब क्या है कि इरिगेशन की जो फैसिलिटीज हैं बेहतर करनी चाहिए, एक्सेस टू क्रेडिट बेहतर करना चाहिए, एक्सेस टू पावर बेहतर होना चाहिए, वेयर हाउस कैपेसिटी, एक्सटेंशन सर्विसेज वगैरह वगैरह, ये सब चीजें आपकी बढ़नी चाहिए सो that farmer की जो बार्गेनिंग कैपेबिलिटी है वो बढ़ सके और फार्मर जो कि आज अपनी केवल कॉस्ट को ही निकाल रहा है वो थोड़ा प्रॉफिट कमा सके, सो बिकॉज government उनको बाकी सर्विसेज यहाँ पे फ्री में अवेलेबल करवा रही है। इसके अलावा द प्रॉब्लम इज कि india के केस में एग्रीकल्चर जो है उसका योगदान जीडीपी में कम है, लेकिन काफी सारी आबादी उसके ऊपर डिपेंड करती है। केवल 17% of India's GDP is basically given by agriculture, लेकिन उसमें जो आबादी है ये लगभग 55% की आपको देखने को मिल जाती है। कहने का मतलब साफ है कि हमें जो सॉल्यूशंस हैं वो एग्रीकल्चर के सेक्टर से हटकर देखने चाहिए। The solution to the economic distress of the Indian farmer lies outside agriculture, कि हमें किस तरीके से india की जो इंडस्ट्रियल और सर्विस सेक्टर्स है इसको हम किस तरीके से बूस्ट कर सकते हैं हमें देखना चाहिए, सो that जो हमारी आबादी आज की डेट में एग्रीकल्चर के अंदर फंसी हुई है उसको हम लोग वहां से निकाल के इंडस्ट्रियल और सर्विस सेक्टर में लेकर आए। कई बार हमारे आर्थिक सर्वेक्षण ने इसकी चर्चा भी करी है कि हमें रूरल इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर फोकस करना चाहिए सो that हमारी जो यूथ है जो कि आज वहां पर बेरोजगार है उसको रोजगार का मौका मिल सके। इसके अलावा इन्होंने ये भी कहा है कि अगर आपके ये दो सेक्टर्स आगे बढ़ते हैं they can potentially soak up the excess labour that is at present engaged in the unremunerative farm activities. आपने नाम सुना होगा of something called as disguised unemployment. तो जो हमारी एग्रीकल्चर का सेक्टर है यहाँ पे डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट काफी ज्यादा होती है। डेटा ये भी शो करता है कि manufacturing lost half its job even before the COVID nineteen pandemic hit. ठीक है, ये चीज यहाँ पे हो नहीं रही है, तो जब तक सरकार इंडस्ट्रियल और सर्विसेज सेक्टर में निवेश नहीं करती है तब तक वहां पर भी आपको उतना ज्यादा योगदान देखने को नहीं मिलेगा।
इसके अलावा बेसिकली यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि शॉर्ट टर्म में अगर आपको इन दिक्कतों को रिजॉल्व करना है तो best way to alleviate the distress would be to provide the direct cash transfers to the rural poor. तो ये कुछ कुछ समाधान हैं जो कि मैंने आपके सामने पेश किए हैं। आगे जाके और भी चीजें हैं जो कि सरकार कर सकती है। आप भी अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं कि क्या गारंटेड msp यहाँ पे सही तरीका है इस पर्टिकुलर चीज को ठीक करने के लिए, या फिर हमें कुछ और चीजें यहाँ फॉलो करनी चाहिए सो that farmers के डिस्ट्रेस को, अग्रेरियन डिस्ट्रेस को हम लोग थोड़ा सा कम कर सकें। दोस्तों कमेंट सेक्शन ओपन है, अपनी राय हमें देना बिल्कुल भी ना भूलें। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि इस रविवार के दिन Unacademy फिर से आपके लिए लेकर आया है UPSC का CSE का मेगा कॉम्बैट, जिसमें आपको हिस्सा लेना है और इसमें हिस्सा लेते टाइम आपको जो कोड पूछा जाएगा आपको वहां पे एंटर करना है ANIUPSC, जिसके चलते आपको यहाँ पे काफी अच्छी scholarships मिल सकती हैं। इसके अतिरिक्त Unacademy आपके लिए ऑफर्स रन कर रहा है जो कि 24 नवंबर तक वैलिड है। आइकॉनिक जीएस का आप कोर्स लेते हैं तो इसमें आपको एक साल के आइकॉनिक जीएस के ऊपर 12 मंथ्स का ऑप्शनल फ्री मिलता है, 2 के ऊपर 2 साल का, 3 के ऊपर 3 साल का ऑप्शनल फ्री मिलता है। साथ में टेस्ट सीरीज भी आपको अवेलेबल करवाई जाती है। अगेन ध्यान रखिए, कोई भी आपको कोर्स परचेज करना है, फिर भले वो UPSC का हो, फिर भले किसी और एग्जाम का हो, ANIUPSC कोड इस्तेमाल करने के ऊपर आपको काफी डिस्काउंट्स मिलेंगे और ये वाले सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन, 20 बुक्स आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। इसके अलावा आपके लिए नए बैचेस शुरू होने वाले हैं और मेरे द्वारा भी आपको ये वाली ऑफरिंग्स अवेलेबल करवाई जाएंगी। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.